Court में कोलकाता केस में आज सुनवाई हुई और सुनवाई के दौरान supreme court ने बहुत ही सख्त और बहुत ही तल्ख टिप्पणियां की हैं।
supreme court ने मर्डर और रेप के मामले के साथ साथ डॉक्टरों की सुरक्षा को लेकर भी तमाम सवाल खड़े किए हैं।
supreme court ने FIR में हुई देरी पर भी सवाल उठाए और अस्पताल पर यह सवाल किया कि अस्पताल ने सबसे पहले FIR क्यों दर्ज नहीं की।
कोर्ट में सुनवाई के समय बंगाल सरकार के वकील कपिल सिब्बल ने कोर्ट के सवाल पर कहा कि पिता ने सबसे पहली FIR दर्ज करवाई रात 11:45 पर।
कोर्ट ने यह भी पूछा कि कब परिवार को बॉडी सौंपी गई, तो इस पर कपिल सिब्बल ने जवाब दिया कि 8:30 पर बॉडी सौंपी गई।
कोर्ट ने पूछा कि बॉडी सौंपने के बाद 3 घंटे की देरी क्यों हुई। कोर्ट ने यह भी कहा कि दोपहर 1:45 से शाम 4 बजे के बीच में पोस्टमार्टम किया गया।
और आपको बता दें कि आगे ये कहा कि इससे ये जाहिर हुआ कि मर्डर हुआ है और FIR दर्ज हुई है रात में 11:45। तो आखिर अस्पताल प्रशासन इस दौरान क्या कर रहा था?
अस्पताल के प्रिंसिपल और बोर्ड क्या कर रहे थे? supreme court ने यह भी सवाल किया कि जब अस्पताल में पीड़ित के अभिभावक नहीं थे तो अस्पताल की ड्यूटी थी कि वो FIR दर्ज करवाए।
supreme court ने बंगाल सरकार के वकील से यह भी पूछा कि आपका क्या प्रस्ताव है, आप प्रिंसिपल के साथ क्या करने वाले हैं, क्योंकि प्रिंसिपल की भूमिका को लेकर भी सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि ये सुसाइड वाली थ्योरी जो पहले दी गई थी वो किसी और ने नहीं बल्कि इस मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल की तरफ से दी गई थी।
कोलकाता रेप और मर्डर में rg kar मेडिकल कॉलेज के तत्कालीन प्रिंसिपल संदीप घोष से आज फिर सीबीआई पूछताछ कर रही है।
संदीप घोष को सीबीआई ने पूछताछ के लिए सुबह बुलाया, जिसके बाद संदीप घोष सीबीआई ऑफिस पहुंचे और वहां पर उनसे पांचवें दिन भी पूछताछ जारी है।
सोमवार को संदीप घोष से सीबीआई ने 13 घंटे पूछताछ की, उनसे 4 दिन से पूछताछ चल रही है
और अब तक कुल 53 घंटे की पूछताछ हो चुकी है। सवाल जवाब उनसे लगातार किए जा रहे हैं।
संदीप घोष सीबीआई की जांच की अहम कड़ी है। सीबीआई इस मामले में 2 एंगल पर तफ्तीश कर रही है।
एक रेप और हत्याकांड का एंगल है, दूसरा अस्पताल की भूमिका और अस्पताल से जुड़े तमाम किरदार, जिसे लेकर पूछताछ उनसे हो रही है, क्योंकि संदीप घोष भ्रष्टाचार में भी लिप्त रहे हैं, कई गंभीर आरोप उनके ऊपर लगे हैं। आपको बता दें इस वक्त हमारे सहयोगी आनंद तिवारी जुड़ गए हैं, सीधे उनका रुख कर लेते हैं। आनंद, इस पूरे मामले को लेकर supreme court की तरफ से आज तल्ख टिप्पणी भी आई है, दूसरी तरफ जो अस्पताल के पूर्व प्रिंसिपल हैं उनसे पांचवें दिन सीबीआई पूछताछ कर रही है आज।
देखिए, बिल्कुल पूजा, supreme court ने नाराजगी जाहिर की और जाहिर तौर पर अस्पताल की जो लापरवाही थी उस पर भी supreme court ने सख्त टिप्पणी की है। अगले 2 दिन सीबीआई के लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि 2 दिन के बाद यानी कि गुरुवार को सीबीआई अपनी स्टेटस रिपोर्ट इस पूरे मामले की सीबीआई को सौंपेगी। जाहिर तौर पर सीबीआई उस स्टेटस रिपोर्ट में बताएगी कि अब तक की तफ्तीश में सीबीआई को क्या कुछ हासिल हुआ है, पूर्व प्रिंसिपल से पूछताछ में क्या कुछ चीजें सीबीआई को पता चली है। इसके अलावा जो संजय रॉय है उससे जो पिछले 6 दिनों से पूछताछ हो रही है उसमें उसने क्या क्या सच बताया है। इसके अलावा आज शाम तक पॉलीग्राफ टेस्ट हो सकता है, ऐसी भी जानकारी सीबीआई की तरफ से मिल रही है।
तो जाहिर तौर पर अब सीबीआई ने इस पर स्वतः संज्ञान ले लिया है और इस पूरे मामले में अब एक तरीके से आप देखा जाए तो अस्पताल प्रशासन कटघरे में खड़ा हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ जो कोलकाता पुलिस है उसने जो संदीप घोष है उनके खिलाफ एक FIR दर्ज कर ली है और जो बात दबी जुबान से पूजा की जा रही थी, अब एक बार सरकार ने भी मान लिया कोलकाता की कि उस अस्पताल के अंदर सब कुछ ठीक नहीं था, चाहे वो वित्तीय अनियमितताएं हों, भ्रष्टाचार से जुड़े आरोप हों, और उसकी जांच जो है अब शुरू हो गई है।
ठीक है आनंद, आप बने रहिएगा हमारे साथ। इस बीच बड़ी खबर मिल रही है कोलकाता से ही, बड़ी खबर इसी से जुड़ी हुई। आरजीकर अस्पताल के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष पर कोलकाता पुलिस ने FIR दर्ज कर ली है।
कोलकाता पुलिस ने IAS Bimal Kumar Ghosh की शिकायत पर भ्रष्टाचार का मामला दर्ज कर लिया है।
आपको बता दें कि ताला थाने में डॉक्टर संदीप घोष के खिलाफ भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 की धारा 7 के तहत मामला दर्ज किया गया है।
तो बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं, भ्रष्टाचार के मामले में FIR दर्ज की गई है। कोलकाता से ही बड़ी खबर है, आरजीकर अस्पताल के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष पर कोलकाता पुलिस ने FIR दर्ज की है। आरजीकर मेडिकल कॉलेज अब एक और मामले में घिर चुका है,
जी हां, कॉलेज पर वित्तीय अनियमितता के आरोप लगे हैं,
जिसकी जांच के लिए बंगाल सरकार ने SIT का गठन भी कर दिया है,
जिसका नेतृत्व IG rank के अधिकारी प्रणव कुमार कर रहे हैं।
2021 से अब तक के कथित घोटालों की जांच SIT करेगी
और SIT को अपनी रिपोर्ट भी जल्द से जल्द सौंपनी होगी। आपको बता दें कि इस घटना के बाद अस्पताल भी सवालों के घेरे में है, क्योंकि वहां कई घोटाले हुए हैं, ये बात सामने आई और इसी को लेकर SIT का गठन किया गया। और वहीं SIT के गठन पर अमित मालवीय ने ममता सरकार पर कई सवाल खड़े कर दिए।
जमकर हमला भी बोला उन्होंने, सोशल मीडिया पर पोस्ट किया और लिखा कि अब बंगाल सरकार ने आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के बदनाम पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष पर लगे वित्तीय अनियमितताओं के आरोपों की जांच के लिए एक SIT का गठन किया है।
SIT में 4 IPS अधिकारी शामिल हैं। अमित मालवीय ने अपने पोस्ट में सवाल भी उठाया कि पुलिस अधिकारी वित्तीय अपराधों की जांच करने में कैसे सक्षम है।
ये कुछ और नहीं बल्कि घोष को बचाने की ममता बनर्जी की चाल है।
पश्चिम बंगाल पुलिस संदीप घोष को समय रहते गिरफ्तार कर लेगी ताकि सीबीआई को उन्हें हिरासत में लेने से रोका जा सके।
जब तक ममता बनर्जी इस्तीफा नहीं देंगी तब तक महिला डॉक्टर के बलात्कार और हत्या मामले की स्वतंत्र और निष्पक्ष जांच संभव।